हाँ जी, आज की वीडियो में हम बात कर रहे होंगे haryana college admission और उनसे जुड़ी हुई कुछ बातों के ऊपर। जैसे कि यहाँ पर बहुत सारे ऐसे स्टूडेंट हैं जिनका एडमिशन हो तो गया, लेकिन किसी कारणवश अब उनको एडमिशन कैंसिल करवाना है, अपनी फीस रिफंड करवानी है। वहीं कुछ ऐसे स्टूडेंट हैं जिनका अभी तक बस पास, आईडी कार्ड वगैरह का इश्यू बना हुआ है। वहीं कुछ ऐसे स्टूडेंट होंगे जिनको अभी जो है college के साथ साथ अपने घर को भी जो है सपोर्ट करना है, तो यहाँ पर earning करनी है, तो उसके लिए भी एक स्कीम लेके आए हैं। तो आज की वीडियो में college स्टूडेंट अगर आप हैं तो वीडियो को आपको कंप्लीट देखना चाहिए, कंप्लीट इन्फॉर्मेशन मिलेगी, कुछ ना कुछ सीखने को मिलेगा। चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले स्टार्टिंग कर देते हैं अपने बस पास और आईडी कार्ड से। आईडी कार्ड जिनका नहीं बना है उनका college के अंदर ही बनेगा। उसके लिए जो है यहाँ पर आपको एक छोटा सा फॉर्म भर के देना होता है। कई बार जो है बिना फॉर्म भरे भी बन जाता है, ये college टू college डिपेंड करता है। और ये फॉर्म जो है आपको लाइब्रेरी से मिल जाएगा, यानी कि लाइब्रेरी से जो है आप अपना आईडी कार्ड बनवा सकते हैं। वही मैं बात करूँ बस पास की, तो बस पास के लिए देखिए आपको एक चीज़ ध्यान देनी है। बस पास उन्हीं स्टूडेंट्स का बनता है जो दूर से आते हैं। जैसे कि एक स्टूडेंट है जिसका college पाँच किलोमीटर है, दस किलोमीटर है, पंद्रह किलोमीटर है, बीस किलोमीटर है, तो ऐसे स्टूडेंट्स अपना पैसा बचाने के लिए अपना बस पास बनवा सकते हैं। वहीं गर्ल्स का फ्री ऑफ कॉस्ट बनता है। अब ये बस पास बनेगा कहाँ, तो ये भी आपका college में ही एक रूम आपको मिल जाएगा जहाँ पर एक बाबूजी बैठे होंगे और वही आपके जो है बस पास बनाते हैं। तो ये भी आप college में पता कर सकते हो, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। नेक्स्ट हम बात करते हैं ऐसे स्टूडेंट जिन्होंने college में एडमिशन ले लिया लेकिन अब उनको एडमिशन कैंसिल करवाना है और फीस वापस लेनी है। तो ऐसे स्टूडेंट्स को मैं बता देता हूँ और एक नोटिस भी दिखा देता हूँ एक college का। यहाँ पर आप देख सकते हो, इसमें बताया गया है साफ साफ कि भाई यहाँ पर जो है स्टूडेंट्स को क्या करना है, सबसे पहले एक अप्लीकेशन लिखनी है। उस अप्लीकेशन के साथ अपनी फ़ीस की स्लिप, अपना आधार कार्ड की कॉपी और बैंक अकाउंट के पासबुक की कॉपी लगा के प्रिंसिपल के पास जाना है, उस एप्लीकेशन पे साइन करवाना है। उनके पास जमा नहीं करवानी, ये ध्यान रखना, सिर्फ उनका साइन करवाना है। उसके बाद पॉइंट नंबर सेकंड में देख लीजिए, वो जो है फिर आपको एप्लीकेशन कहाँ पर जमा करवानी है, अपने college के नोडल ऑफिसर के पास। समझ गए, नोडल ऑफिसर हैं ऑनलाइन एडमिशन्स के, वहाँ पर आपको जमा करवा देनी है। तो ये प्रोसेस है, ये आप अपना जो है कर सकते हो, फीस आपकी रिफंड हो जाएगी, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। इसके बाद नेक्स्ट हम बात करते हैं, इंटरेस्टिंग टॉपिक है, जिन स्टूडेंट्स को college में पढ़ते पढ़ते earning करनी हो, यानी कि पैसे कमाने हो, उनके लिए एक इम्पोर्टेंट अपडेट दे देता हूँ। ऐसे student earn while you learn के तहत काम करके college से पैसे कमा सकते हैं। हाँ जी, आपने सही सुना, ये एक स्कीम होती है हर एक college के अंदर। वहाँ पर आपको जो है एक घंटे काम करना होता है, ये भी नहीं है कि तुम्हें पूरे दिन लगा के रखेंगे, एक घंटे काम करना होता है। उसके बाद वहाँ से आप पैसे कमा सकते हो। हर दिन के सौ रुपये होते हैं, यानी कि महीने के आप लगा लो अब, ठीक है। तो इस तरीके से आप जो है इससे अर्न कर सकते हो। इसके ऊपर अगर आपको एक डेडिकेटेड वीडियो चाहिए कि भाई हमें कंप्लीट इन्फॉर्मेशन दो, तो आप लोगों के लिए कमेंट सेक्शन का प्रबंध करवा दिया है, नीचे कमेंट कर सकते हो। नेक्स्ट हम बात करते हैं, कुछ ऐसे स्टूडेंट हैं जिनको बुक्स वगैरह की प्रॉब्लम होती है कि बुक्स कौन सी लेनी है college में।
तो मैंने एक पहले भी वीडियो में बताया था, फिर से बता देता हूँ, बुक्स कोई लेता ही नहीं है college में, सब एग्ज़ाम नोट से पढ़ते हैं। लेकिन फिर भी अगर आपको लेनी हो तो एक बार अपने टीचर से कंसल्ट करो। ये मैं भी नहीं बता सकता क्योंकि ये डिपेंड करता है टीचर टू टीचर। कोई टीचर किसी बुक से पढ़ाता है, अब मैं तुम्हें कौन सी बुक बता दूं, टीचर कौन सी लगवा दे, फिर रोज़ कलेश रहेगा। तो ऐसा नहीं करना है, अपने टीचर से कंसल्ट कर लो। इसके अलावा फ्री ऑफ कॉस्ट भी बुक मिल जाती है लाइब्रेरी से। इसके बाद एक और डाउट आता है कि भाई हमें कोर्स चेंज करना है, हमें सब्जेक्ट चेंज करने हैं। तो इस टॉपिक के ऊपर देखिए आपको जो अपने हेड ऑफ डिपार्टमेंट से ही बात करनी पड़ेगी। यानी कि जैसे आप पढ़ रहे हो केमिस्ट्री डिपार्टमेंट में, तो केमिस्ट्री के हेड ऑफ डिपार्टमेंट में चले जाओ, वहाँ पर बात कर लो। आप पढ़ रहे हो बीए कर रहे हो तो बीए में यहाँ पर जो आपके मेन टीचर है वहाँ पर बात कर लो। यानी कि जो भी आप कोर्स कर रहे हो तो अपने जो हेड हैं उनसे बात कर सकते हो कि सर मुझे ऐसे ऐसे करवाना था, वो आपको गाइडेंस दे देंगे। सो ये कुछ प्रॉब्लम्स थी जो कि हमारे college वाले भाई बहन फेस कर रहे थे, तो उनके ऊपर मैंने जो है कन्फर्मली यहाँ पर एक वीडियो बना दी है। अगर आप कहोगे तो earn while you learn पे एक वीडियो नेक्स्ट हम बना देंगे, उसके लिए आपको जो है कमेंट करना पड़ेगा, मुझे पता तो चले इंटरेस्टेड हो भी या नहीं। तो आज की वीडियो में इतना ही, फिर मिलते हैं, अपना ख्याल रखिए, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत।